हेलो दोस्तों, आप सभी का हमारे चैनल स्टडी रूप एजुकेशन में स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम विज्ञान विषय के एक महत्वपूर्ण टॉपिक विकृति के बारे में जानेंगे और साथ ही इसके सूत्र पर भी चर्चा करेंगे। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें और साथ ही विज्ञान विषय से जुड़े ऐसे ही और वीडियो पाने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं विकृति क्या होता है। किसी वस्तु पर विरूपक बल लगाने पर उसकी मूल लंबाई में वृद्धि एवं उसकी मूल लंबाई के अनुपात को विकृति कहते हैं। मान लीजिए किसी वस्तु की लंबाई एल है, उसमें हम एक विरूपक बल लगाते हैं तो विरूपक बल की वजह से इस लंबाई में वृद्धि होती है और जो परिवर्तन होता है उसे हम डेल एल से रिप्रेजेंट करते हैं। अगर हम इसके सूत्र की बात करें तो मान लेते हैं कि वस्तु का प्रारंभिक लंबाई एल है और जो वृद्धि हुई है वह है del L. Del L upon L होती है जो वृद्धि हुई है और वस्तु की मूल लंबाई का अनुपात को ही विकृति कहा जाता है। अगर इसके हम मात्रा की बात करें, लंबाई में परिवर्तन को हम मीटर ले सकते हैं और इसकी लंबाई को भी मीटर लेंगे तो ये दोनों आपस में कट जाएंगे। तो इस प्रकार विकृति जो होती है उसका कोई मात्रक नहीं होता है, यह मात्रक विहीन होती है। अगर इसके विमा की बात करें तो M zero L zero T zero, इस प्रकार यह भी एक विमाहीन राशि है।